रोजाना खाली पेट पिए इस तीज को पानी के साथ हफते भर में मक्षन की तरह पिंगल जाएगी अपकी चर्वी नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज आपको बताने जारो एक ऐसे बहतरी नुस्के के बारे में जिसके करने के बाद अगर किसी मेरी माता बेहन का वजन बहुत जादा बढ़ गया है या किसी मेरी दोस्त का वजन बहुत जादा बढ़ गया है उन्होंने जिम भी जोइन कर लिया है लेकिन उनका वजन कम होने का नाम नहीं लेला और साथ की साथ वो ये भी कहते हैं कि हमने खाना पीना बिल्कुल ही बंद कर दिया फिर भी उनका वजन कम नहीं हो रा तो ऐसे में जो नुष्का मैं आपको बताने जा रहा हूं उस नुस्के को आप regular करोगे आपका वजन बिल्कुल कम हो जाएगा जितनी भी चरबी है वो सारी मखन की तरह पिंगल जाएगी अगर आपका face बढ़ा हो गया है, side fat आपके बढ़ गया है आपके चेहरे के नीचे बिल्कुल fat इकटा हो गया है, आपकी थाईया मोटी होई है तो ऐसे में इस नुस्के के regular कुछ दिन करने से आपका बढ़ा वजन बिल्कुल जादुई तरीके से कम हो जाएगा इसे हर कोई कर सकता है, कोई भी नुकसान नहीं है बस जो मेरी माता बहन प्रेगनेंट है, वो इस नुस्के का इस्तिमाल ना करें और साथ के साथ जो मेरी माता बहन बच्चों को दूद बिलाती है, वो भी इस नुस्के को ना करें हर कोई इस नुस्के को कर सकता है, कोई भी नुकसान नहीं है दोस्तों मैं बात करने जा रहा हूं मेथी दाने के फैदों के बारे में दोस्तों अगर आप मेथी दाने को अलग-अलग तरीके से इस्तिमाल करोगे आपका वजन बहुते जी से कम होता है मेथी दाने का इस्तिमाल हम खाना बनाने के लिए ये मसाले बनाने के लिए इस्तिमाल करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं, बजह को बुधिवर करता है, यह आपके Metabolism को इंप्रूस इंप्रूव करता है, आपके बड़े ओए Blood Pressure को कम करता है, मोटा पाड़ बुधिवर कम करता है, अगर किसी मेरी दोस्त के साथ तो डायबटीज की समझ्या को बिल्कुल जड़ से ठीक करने में मदद करता है मेठी दाना। मेठी दाने के इतनी सारे फायदे हैं अगर मैं आपको बताता जाओ तो आप गिंते गिंते ठक जाओगे मेथी दाने के अंदर विटामिन और मिनरल पर चूर मातरा में होते हैं जिस कारण से आपके सरीर के अंदर किसी भी तरिकी की विटामिन की कमी है वो सारी की सारी पूरी हो जाती है और अगर आपको बार-बार भूख लगती है, आप एक बार खाना खाते हैं फिर दुबारा खाना खाने का मन करता है तो ऐसे मेख बार-बार भूख लगने की समस्या को भी मेती दाना ठीक करता है तो दोस्तों मेती दाने के एक मातर उपयोग से जो आपका डाइजर्स से नहीं वो बहुता बहतर हो जाता है अगर आपके पाचन सकती मजबूत होगी तो आपके सरीर के अंदर फैट कभी भी खटा नहीं होगा आपके Metabolic Rate को बेतर करता है इसके अंदर Antioxidants कूट-कूट कर बरे है अगर किसी मेरे दोस्त के साथ या मता बैन के साथ हरनिया की समस्या है तो हरनिया की समस्या को भी ठीक करता है मिठी दाना अगर किसी मेरे दोस्ट के साथ men's fertility की समस्या है तो fertility की समस्चा को बिल्कुल z udah secure करता है आपकी health को बैतर करता है अगर आपके साथ कब्जित की समस्या है आप toilet में जा कर बैठते हो बार बार बैठते हो लेकिन fresh नहीं हो पाते तो कबजयत की समस्या को भी बहुत तेजी से ठीक करता है बस आपको इतना पता होना चाहिए आपको इसका इस्तमाल कैसे करना है दोस्तो मिथी दाने की तासिर गरम होती है अगर इसे हम कम मातरा में इस्तमाल करें तो इसके फायदे बहुत जादा है वजन तो कम करता है और दुनिया बरकी बिमारियों को भी ठीक करता है हम सबजी बनाने में भी मिथी दाने का पाउडर या मिथी दाने का इस्तिमाल कर सकते हैं इतना करने से भी भोज़दा फायदा में बता है आपको सिंपलिस में उसके को कैसे त्यार करना है वो मैं आपको बताता हूँ आपको सुबह उठते ही सबसे पहले तो एक गिलास पानी पीना है एक गिलास पानी पीने के बाद आदी चमच मिथी दाना आप पूट ले या उसे मिक्सी में पीस ले पीसरे का जो पाउडर त्यार हो जाए आदी चमच मिथी दाने का पाउडर आप अपने मुग के अंदर डाले साथ के साथ एक गिलास गुनवुना पानी आप पी जाए बस इतना करने से रेगुलर आपका वजन बहुते जी से कम होता है और दूसरा तरीका ये है आप आदी चमच मिथी दाने को एक टोरी पानी के अंदर रात को भीगो कर रख दे और सुबह होने पर सबसे पहले तो एक गिलास पानी पिए और उसके आधे घंटे बाद जो मिथी दाना है वो आप चबाजाबा कर खा जाए और उसके एक घंटे बाद आपका जो भी मन करें आप खा पी सकते हो कोई भी नुक्सान निया बस आपको इतना ध्यान रखना है जब आप मिती दाना खाओ उसके बाद ना तो आपको पानी पीना है ना कुछ खाना है एक घंटे तक कम चे कम आप 40 मिनिट तक तो इमजार जरूर करें और दोस्तों आपको लाष्ट में जाते साते एक और नुसका बता दूँ जो भूगड़े होती हैं जिनने हम आज से मसल मसल कर खाते हैं वो आप एक से दो मुठी सुबह खा ले साथ में थोड़ा सा गुड़ खा ले बस आप इतना करोगे आपको भूग नहीं लगेगी और साथ के साथ आपका वजन भी कम हो जाएगा भूगड़े और गुड़ एक साथ खाने से आपके सरीर के अंदर खून की पूर्ती भी बहुत तीजी से हो जाती है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मैं आसा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद दे तो लाइक जुरूर करें साथ के साथ सब्सक्राइब के लाइब बिटन को जरूर दुबाएं और दोस्तों मैं जल्द ही मिलता हूँ आपको मेरी नई वीडियो के साथ धन्यवाद